नवस्कार आप देखरें द्याइंगल और मैं हूँ आपके साथ नीटू शर्मा कोरोना के बड़ते केसिस को लेकर मुख्यमंत्री अशोग गहलोत ने चिंता जटाई है गहलोत ने पियम मोदी को जम कर खरी खोटी सुनाई उन्होंने कहा कि राजस्तान में 18 साल से अधिकोम्र के लोगों का वैक्सिनेशन शुरू हो गया है लेकिन मांग के मुताबिक वैक्सिन नहीं मिली है मुखे मंद्रेशो गहलोत एक बार फिर पियम मोदी से 18 से 45 साल एजग्रूप वालों के फ्री वैक्सिनेशन की खोशना करने की मांगी है CM कहलोत ने सोचल मीडिया पर दिखा आज से 18 साल से ज़्यादा एजग्रूप वालों को वैक्सिन लगना शुरू हो रही है पियम मोदी जी से निवेदन करता हूँ कि इस आयू वर्ग समेत सभी को फ्री कोरोना वैक्सिन उपलब्ध करवाने की घूशना करें इससे जल्द से जल्द और अधिक से अधिक लोगों को वैक्सिन लग सके गहलोत ने आगे लिखा है हमारे देश में बजपन से लेकर बड़े होने तक BCG, polio, hepatitis B, pentavalent, rotavirus, measibles, rubella, जापानी बुखा, DPT, titnes और pneumococcal वैक्सिन समेत बारहटी के मुफ्त लगाए जाते हैं इसी का परिणाम है कि अधिकादिक बच्चे इन बीमारियों से सुरक्षित हो पाते हैं अमेरिका जैसे पुझी पति देश ने भी अमीरों सेहित सभी को मुफ्त वैक्सिन उपलब्द करवाई हैं जिससे टीका करन अभियान के सफलता सुनिश्चित हो जाती है मुख्यमंतर ने कोविट काल में लोगों से शादी टालने की अपील किये है उन्होंने लिखा कि कोरोन महामारी की इस दूसरी वेव में जिन लोगों की शादी है उनसे अपील है कि वे अपनी शादी टाल दे क्योंकि अभी शादी में खुशों से अधिक कोविड की चिंता लगी रहेगी इस महामारी पर विजय पाने के लिए संकर्वन की चेन तोड़ना जरूरी है जो शादी में आने वाले लोगों की वज़े से संभग नहीं हो पाएगी